UPPCS 2019 के लिए भूगोल के अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख रहे थे। देखिए, अब टेस्ट सीरीज हमारी स्टार्ट होगी, तो ग्रुप में जो लोग हैं वो टेस्ट के लिए तैयार रहें। अब क्विज की जगह टेस्ट होगा डेली, ठीक है। कैसे होगा वो मैं बता दूँगा टेस्ट शुरू करने के पहले। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो पेरिस सीन नदी के किनारे बिल्कुल सही है, बर्लिन स्प्री नदी के किनारे है। ये सब नोट करते जाइएगा, ये प्रश्न बहुत पूछता है पीसीएस में। तो पेरिस सही है, सीन नदी के किनारे है, बर्लिन स्प्री नदी के किनारे, वाशिंगटन डीसी पोटोमैक नदी के किनारे सही है, मॉन्ट्रियल राइन के किनारे नहीं है दोस्तों, मॉन्ट्रियल जो है राइन किनारे नहीं है, डी इसका जो है गलत है, ठीक है, यही सुमेलित नहीं है। तो मॉन्ट्रियल शहर कनाडा में सेंट लॉरेंस और ओटावा नदी के तट पर स्थित है। कहाँ? सेंट लॉरेंस और ओटावा नदी, राइन नदी तो यूरोप में है, ठीक है ना। तो आपको पता रहेगा शहर कहाँ है तो और ज्यादा आसानी होगी आपको लगाने में। तो मॉन्ट्रियल तो कनाडा में है। तो राइन नदी के तट पर जर्मनी का कोलोन बंदरगाह स्थित है, जो कि मोटर वाहन, इत्र और रसायन निर्माण का केंद्र है। निम्नलिखित में से नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो निम्नलिखित में से नाथुला दर्रा जो है सिक्किम, सिक्किम का आपको याद रखना है, तो याद रखिएगा सिक्किम से जलना, जेलेपला और नाथुला, ये, ये दोनों दर्रे जो है सिक्किम में स्थित हैं। हालाँकि हमने सब बताया हुआ है ग्रुप में, आप लोग कोडिंग जो हमने दी है, जितने भी महत्वपूर्ण कोडिंग है वो सब यूपीपीसीएस में पूछा ही जाएगा, हंड्रेड परसेंट है पूछा जाएगा, जिस जितनी हमने कोडिंग बताई है ग्रुप में। तो ग्रुप में जो लोग हैं उसको रट डालिए। इसके अलावा जो, जो हमने पीडीएफ दी है आपको, जिसमें हमने सदाबहार लिखा हुआ है, उसको आप जितनी बार हो सके दिन में एक बार जरूर पढ़िए, क्योंकि वहाँ से प्रश्न 10 से 15 आने ही आने हैं, ठीक है। तो 10 से 15 प्रश्न बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं, तो वो पीडीएफ आप लोग अच्छे से पढ़ेंगे। निम्नलिखित में से नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो सी सिक्किम में। नाथुला दर्रा सिक्किम में स्थित है। यह दर्रा तिब्बत पठार के चुंबी घाटी में खुलता है। इस दर्रे का प्रयोग केवल भारतीय नागरिक कर सकते हैं। जेलेपला दर्रा भी सिक्किम में है, इसका निर्माण तीस्ता नदी के द्वारा हुआ है। इसके अलावा उत्तराखंड में देखिए नीति दर्रा और माना दर्रा उत्तराखंड में है। रोहतांग, बड़ा लाचा और शिपकीला दर्रा ये हिमाचल प्रदेश में है। जोजिला दर्रा, बनिहाल दर्रा, बुर्जिल दर्रा ये सभी जम्मू कश्मीर में है। कोयना, वर्णा, पंचगंगा, तुंगभद्रा निम्नलिखित में से किस सहायक, किसकी सहायक नदियाँ? कल वाले, परसों वाले वीडियो में हमने बताया था। तो कृष्णा नदी की सहायक नदियाँ हैं पंचगंगा, तुंगभद्रा, कोयना, वर्णा, अमरावती भी, ठीक है। ए कृष्णा नदी पश्चिमी घाट के महाबलेश्वर से निकलकर दक्षिण पूर्व दिशा में बहते हुए बंगाल खाड़ी में गिरती है। यह कर्नाटक, महाराष्ट्र एवं आंध्र प्रदेश से होकर बहती है। यह महाद्वीपीय भारत की दूसरी सबसे बड़ी नदी है। प्रायद्वीपीय भारत की दूसरी सबसे बड़ी नदी है, अर्थात दक्षिण भारत की दूसरी सबसे बड़ी नदी है। जो सबसे बड़ी नदी है वो कौन सी है? महानदी, सॉरी गोदावरी। तुंगभद्रा की सहायक नदी कौन सी है? हगरी है। हगरी को वेदावती नाम से भी जाना जाता है। तो एक बार पूछा भी गया है, इसलिए यहाँ पर पॉइंट आउट यहाँ पर किया हुआ है कि हगरी किसकी सहायक नदी है? तो तुंगभद्रा की, और ये वेदावती नाम से भी जाना जाता है इसको। ग्रहों की उत्पत्ति से संबंधित निहारिका परिकल्पना, निहारिका की संकल्पना किस दार्शनिक ने प्रस्तुत की थी? तो लाप्लास ने। याद रखिएगा, पूछा गया प्रश्न है या लाप्लास ने। वर्तमान समय में पृथ्वी व अन्य ग्रहों की उत्पत्ति के संबंध में दो प्रकार की संकल्पना है। कौन सी? अद्वैतवादी और द्वैतवादी। अद्वैतवादी संकल्पना में कांट की वायव राशि परिकल्पना तथा लाप्लास की निहारिका परिकल्पना अद्वैतवादी संकल्पना संबंधित है। वहीं द्वैतवाद में चैम्बरलिन व मोल्टन की ग्रहण कर परिकल्पना और जेम्स जीन्स व जेफरीज की ज्वारीय परिकल्पना और रसेल की द्वैतारक परिकल्पना आदि दी गई है। तो ये सब आप याद रखिए, परिकल्पना कौन सी है, खासकर भूगोल वाले यह जानते रहते हैं कि क्या है इसमें, इन सब चीजों में। आप बस इतना जानिए, परीक्षा के लिए अनिवार्य केवल इतना है कि कौन सी संकल्पना किसने दी है। निम्नलिखित में से कौन सी गर्म जलधाराएँ हैं? कौन सी गर्म जलधाराएँ हैं? क्यूराइल, कैलिफोर्निया, ये सब तो ठंडी जलधाराएँ हैं, तो ये, ये दोनों हो नहीं सकता। क्यूरोशियो, गल्फ स्ट्रीम और मोजाम्बिक। बेंगुला तो आपका जो है ठंडी जलधारा है, ठीक है, तो मोजाम्बिक। आपको जो कोडिंग बताई है वहाँ से आप देख सकते हैं कि कौन सी गर्म है कौन सी ठंडी है, तो सी इसका उत्तर हो जाएगा, क्यूरोशियो, गल्फ स्ट्रीम और मोजाम्बिक। प्रशांत महासागर की गर्म जलधाराएँ कौन सी हैं? क्यूरोशियो की जलधारा, अलास्का की जलधारा, एल नीनो की जलधारा, सुशीमा की जलधारा, पूर्वी ऑस्ट्रेलिया की जलधारा, दक्षिणी विषुवत रेखीय जलधारा, उत्तर विषुवत रेखीय जलधारा। वहीं अटलांटिक महासागर की गर्म जलधाराएँ हैं गल्फ स्ट्रीम की जलधारा, फ्लोरिडा जलधारा, ब्राजील जलधारा, इरमिंगर की जलधारा, उत्तरी विषुवत रेखीय जलधारा, एंटली जलधारा, दक्षिण विषुवत रेखीय जलधारा। हिंद महासागर की गर्म जलधाराएँ हैं दक्षिण विषुवत रेखीय जलधारा, मोजाम्बिक की जलधारा, अगुलहास की जलधारा। पाकिस्तान किस रेखा के सहारे कच्छ के रन का बंटवारा चाहता है? तो यह याद रखिएगा, अति महत्वपूर्ण प्रश्न है, 24 डिग्री अक्षांश रेखा के। आप, आप, आप में से मैक्सिमम लोग 23 डिग्री लगाकर आ गए थे एक बार, लेकिन इसका उत्तर होगा 24 डिग्री अक्षांश रेखा। पाकिस्तान 24 डिग्री अक्षांश उत्तरी अक्षांश रेखा के सहारे कच्छ के रन का बंटवारा चाहता है। कच्छ के रन की पश्चिमी सीमा पाकिस्तान से मिलती है। 9 अप्रैल 1965 को पाकिस्तान ने अचानक आक्रमण करके इसके एक भाग पर कब्जा कर लिया।
शिवालिक के गिरिपथ प्रदेश में सिंधु नदी से तिस्ता नदी तक किस प्रदेश का विस्तार पाया जाता है? देखिए क्रम से याद रखिएगा, सबसे ऊपर रहेगा आपका भाबर, भाबर के नीचे रहेगा बांगर, बांगर के नीचे रहेगा खादर, खादर के नीचे रहेगा तराई, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। तो ये जो है शिवालिक के गिरिपद प्रदेश में सिंधु नदी से तिस्ता नदी तक किसका विस्तार पाया जाता है? भाबर प्रदेश का, ठीक, भाबर प्रदेश का विस्तार पाया जाता है ए का। भाबर प्रदेश शिवालिक के तलहटी में सिंधु से लेकर तिस्ता तक अविच्छिन्न रूप से मिलता है, जिसकी चौड़ाई 8 से 10 किलोमीटर है। कंकड़ पत्थरों के अधिकता कारण इसमें इतनी अधिक पारगम्यता होती है कि नदियाँ यहाँ विलुप्त सी हो जाती हैं। तराई प्रदेश भाबर प्रदेश के दक्षिणी भागों में मिलता है। सो दोस्तों थोड़ा सा मिस्टेक हो गई यहाँ पे, हमने आपको जो बताया याद रखिएगा, पहले भाबर आएगा, फिर तराई, फिर बांगर और फिर खादर, ठीक है ना। भाबर, फिर तराई, फिर बांगर और फिर खादर। खादर नवीन जलोढ़ मिट्टियों को कहते हैं, नवीन जलोढ़ जो मृदा होती है उसको खादर कहते हैं। और बांगर क्या होती है? पुरानी जलोढ़ मृदा होती है, उसको बांगर कहते हैं। तराई प्रदेश जो होता है थोड़ा दलदली प्रदेश होता है, जो नदियाँ भाबर में विलुप्त हो जाती हैं, तराई में हल्की हल्की ये आने लगती हैं। तो तराई प्रदेश दक्षिणी भागों में मिलता है। अधिक आर्द्रता कारण यहाँ प्रायः दलदली क्षेत्र मिलता है, जो जैव विविधता का विशाल भंडार है। उत्तरी अमेरिका के शीतोष्ण घास का मैदान कहलाता है। उत्तरी अमेरिका का शीतोष्ण घास का मैदान कहलाता है प्रेयरी, ठीक है ना, प्रेयरी कहलाता है। शीतोष्ण घास कहाँ पाई जाती है? 20 से 35 डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांशों के बीच महाद्वीपों के आंतरिक भागों में ये पाए जाते हैं। उत्तरी अमेरिका में प्रेयरी इसको कहते हैं, यूरेशिया में स्टेपी कहते हैं, अर्जेंटीना में पंपास कहते हैं, दक्षिण अफ्रीका में वेल्ड, ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स, ये सभी शीतोष्ण प्रकार की घासें होती हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? दाचीगाम ये जम्मू कश्मीर में है, पिन घाटी हिमाचल प्रदेश में है, तदोबा राष्ट्रीय उद्यान ये महाराष्ट्र में है, बिल्कुल सही है। कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान ये उत्तराखंड नहीं दोस्तों, यह छत्तीसगढ़ में है, याद रखिएगा। तो डी इसका सुमेलित नहीं है। कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में स्थित है। यहाँ पर राणा चार्ल्स डार्विन, क्या राणा चार्ल्स डार्विन नामक मेढक की प्रजाति पाई जाती है। कांगेर घाटी को उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया। जब अपवाह तंत्र प्रतिरूप पेड़ की शाखाओं के अनुरूप हो तो उसे कौन सा प्रतिरूप कहते हैं? इसमें कुछ सोचना ही नहीं है, वृक्षाकार प्रतिरूप उसको कहेंगे।
क्या कहेंगे? वृक्षाकार प्रतिरूप, सी इसका उत्तर हो जाएगा। आप जानते हैं वृक्षाकार प्रतिरूप कुछ इस तरह का होगा, पेड़ की शाखाओं की तरह जो मुख्य नदी रहेगी उसमें पेड़ की शाखाओं की तरह सहायक नदियाँ इस तरह से लगी रहेंगी। तो खासकर ये उत्तर भारत की जो नदियाँ हैं, ठीक है, वहाँ पर यह प्रतिरूप आपको जैसे गंगा नदी वगैरह हो गई उसमें मिल, मिलता है, ठीक। इसके अलावा जो अरी प्रतिरूप होता है इसमें क्या होता है, अरी में, अरी में क्या होगा कि एक जगह से नदियाँ निकलकर चारों तरफ इस तरह से फैल जाती हैं, तो इसको अरी प्रतिरूप कहते हैं। खासकर पर्वतों से निकली नदियों में आप यह रूप देख सकते हैं। जालीनुमा प्रतिरूप में क्या होता है, सहायक नदी रहती है, इसमें जो है इस तरह से जाल की भांति जो सहायक नदियाँ आकर मिल जाती हैं, तो जालीनुमा प्रतिरूप हो जाता है। अभिकेंद्रीय प्रतिरूप में क्या होता है, चारों तरफ से नदियाँ एक जगह आकर मिलती दिखाई प्रतीत होती हैं, तो ये खासकर किसी झील में गिरती हैं या किसी नदी में गिरती हैं, मिलती हैं, तो इसको अभिकेंद्रीय प्रतिरूप कहते हैं, ठीक। तो कई तरह के प्रतिरूप होते हैं, अपवाह प्रतिरूप उन्हीं का है वृक्षाकार प्रतिरूप। इस प्रतिरूप में क्षेत्र की एक प्रमुख जलधारा होती है और उसकी शाखाएँ सभी दिशाओं से आकर मुख्य जलधारा में मिल जाती हैं। इसमें मुख्य नदी वृक्ष के समान जबकि सहायक नदियाँ शाखाओं के समान प्रतीत होती है। उदाहरण छोटा नागपुर पठार, दक्षिण भारत की नदियाँ इस तरह की, इस तरह का प्रतिरूप अक्सर बनाती हैं। दक्षिण ऑस्ट्रेलिया की स्पेंसर खाड़ी निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? दक्षिण ऑस्ट्रेलिया की स्पेंसर खाड़ी निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? तो यह एक भ्रंश घाटी है। सबसे बड़ी पहली बात तो स्पेंसर खाड़ी कहाँ पे है ये आपको पता होना चाहिए, ऑस्ट्रेलिया में। और कै, कैसी है यह, किसका उदाहरण है? भ्रंश घाटी का उदाहरण है। जब तनाव जनित बल के कारण दो भूखंडों का विपरीत दिशा में खिसकाव होता है, अर्थात ऊपर या नीचे खिसक जाती है कोई प्लेट, तब भ्रंश घाटियों का निर्माण होता है। अफ्रीका की न्यासा, रुडोल्फ, टंगानिका, अल्बर्ट व एडवर्ड झीलें भ्रंश घाटी में ही स्थित हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका के कैलिफोर्निया क्षेत्र में स्थित मृत घाटी भी भूभ्रंश घाटी है। स्कॉटलैंड की मध्यवर्ती घाटी, दक्षिण ऑस्ट्रेलिया की स्पेंसर घाटी, भारत की नर्मदा और ताप्ती नदियाँ याद रखिएगा भ्रंश घाटी से होकर ही गुजरती हैं, एवं ऊपरी दामोदर नदी घाटियाँ भी भ्रंश घाटियों के प्रमुख उदाहरण हैं। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।